नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online for you पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आप भी राशन कार्ड धारक हैं तो इस वीडियो को आप जरूर वॉच करिएगा। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पूरे भारत देश में 80 करोड़ लोग राशन प्राप्त कर रहे हैं, लेकिन इन सभी को अब दोस्तों 15 मई 2022 तक दस्तावेज जमा करने होंगे, तभी वह आगे राशन ले पाएंगे और तभी अपने राशन कार्ड को रद्द होने से बचा पाएंगे। दोस्तों, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर जानकारी देने जा रहा हूँ, वह दस्तावेज कौन से हैं उसके बारे में भी बताऊंगा और साथ ही साथ दोस्तों, चाहे आपके पास apl ration card है या फिर bpl ration card है या फिर antyodaya ration card है, तीनों राशन कार्डों के अंतर्गत नियम बनाए गए हैं। दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है आपने तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा और चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों दोस्तों खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण विभाग राशन कार्ड के नियमों में बदलाव करने जा रहा है। इसमें काफ़ी व्यक्तियों के लिए नुकसान होगा, यानी कि दोस्तों जो बदलाव किए जाएंगे उसमें कुछ लोगों को नुकसान होगा और काफ़ी लोगों को यहाँ पर फ़ायदा भी दिया जाएगा। प्रत्येक राज्य के लिए लागू किए जाएंगे नियमों के अनुसार दोस्तों, यानी कि दोस्तों जो सभी राज्य हैं उन सभी राज्यों के लिए यह नियम बनाए जाएंगे और राशन कार्ड धारकों को दोस्तों 15 मई 2022 से पहले दस्तावेज जमा करने होंगे, तभी वह आगे मुफ्त में फ्री में राशन को प्राप्त कर पाएंगे। तो वह दस्तावेज कौन से हैं वह हम आपको यहाँ पर संपूर्ण जानकारी देने जा रहे हैं। आपके पास कौन सा राशन कार्ड है आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। दोस्तों, मोदी सरकार द्वारा फ्री राशन देने की अवधि को बढ़ा दिया है और साथ ही दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि जितने भी नियम हैं वह सरकार द्वारा अब बढ़ाए जा रहे हैं और नियमों और विनियमों में कुछ बदलाव सरकार द्वारा किया जा रहा है।
जिसमें राशन कार्ड लाभार्थियों के लिए पात्रता के बारे में जो मानक नियम हैं उनमें दोस्तों क्या बदलाव किया जा रहा है उसके बारे में हम आपको यहाँ पर जानकारी देने जा रहे हैं और आपको कौन से दस्तावेज जमा करने हैं जिससे कि आपका राशन कार्ड रद्द ना हो और दोस्तों आगे भी आपको राशन मिलता रहे। तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण विभाग के अनुसार अभी देश में 80 करोड़ लोग राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा के अंतर्गत लाभ ले रहे हैं और दोस्तों जो नियम बदलने जा रहे हैं उनमें कई लोग आर्थिक रूप से सक्षम हैं। इन दोस्तों जो 80 करोड़ लोग लाभ ले रहे हैं उनमें से काफ़ी ऐसे व्यक्ति हैं जो आर्थिक रूप से सक्षम हैं, वह इस योजना के योग्य नहीं हैं और दोस्तों जिन्हें अब राशन कार्ड से मुक्ति दिलाने की योजना सरकार द्वारा बनाई जा रही है। यानी कि जो व्यक्ति सक्षम हैं सक्षम हैं उन सभी को दोस्तों इस योजना से बाहर किया जाएगा, राशन कार्ड उन सभी के रद्द किए जाएंगे। दोस्तों यह लाभ सिर्फ और सिर्फ उन्हीं व्यक्तियों को दिया जाएगा जो ज़रूरतमंद व्यक्ति हैं, जो गरीब व्यक्ति हैं, उनको ही लाभ दिया जाएगा। जो सक्षम व्यक्ति हैं दोस्तों वह इस प्रकार से हैं जिनका स्वयं का रोजगार है या फिर किसी परिवार में सरकारी नौकर है, तो इस प्रकार के व्यक्तियों को इन कार्डों से मुक्ति दिलाई जाएगी और दोस्तों इन कार्डों से उनका नाम हटाया जाएगा और उनका राशन कार्ड निरस्त सरकार द्वारा कर दिया जाएगा। वही दोस्तों अगर आप ऐसे व्यक्ति हैं जो सक्षम हैं तो आपको अपना राशन कार्ड जमा करना होगा। अब बताया गया है कि अब सिर्फ इन लोगों को मिलेगा राशन कार्ड का फायदा। खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण विभाग के मुताबिक मानकों में बदलाव को लेकर राज्यों के साथ बैठक की जा रही है। यानी दोस्तों खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण विभाग के अनुसार मानकों में बदलाव करने के लिए राज्य सरकारें बैठक कर रही हैं, जिसमें दोस्तों सभी राज्यों की सहमति से यह नियम लागू किए जाएंगे और दोस्तों नियम बदले जाएंगे। दोस्तों जो भी सुझाव मिलेगा बाद में नए मानक योजना के अंतर्गत तैयार किए जाएंगे, जिसमें सिर्फ पात्र लोग शामिल होंगे और अपात्र लोगों को अब योजना का फायदा नहीं मिलेगा। अपात्र लोगों को इस योजना से बाहर कर दिया जाएगा और दोस्तों राशन कार्ड भी निरस्त कर दिए जाएंगे। अब दोस्तों उन दस्तावेजों की बात करते हैं जो आपको जमा करने होंगे, जो कार्य आपको करने होंगे। तो दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि जिन राशन कार्ड धारकों ने अपने राशन कार्ड से आधार कार्ड को लिंक नहीं कराया है वह जल्द से जल्द आधार कार्ड को लिंक करा लें।
और मोबाइल नंबर को भी लिंक कराइएगा, क्योंकि जो आगे राशन दिया जाएगा वह दोस्तों आप अपने मोबाइल नंबर पर देख पाएंगे कि कितना राशन आपको मिला है और मोबाइल नंबर के ओटीपी के ज़रिए दोस्तों आपको राशन प्राप्त हो पाएगा। अब दोस्तों आगे आपको बता दें कि जिन राशन कार्ड धारकों ने अपने राशन कार्ड की केवाईसी नहीं कराई है वह भी केवाईसी ज़रूर कराइएगा। केवाईसी कराने के लिए जो दस्तावेज चाहिए होंगे वह दोस्तों आपका आधार कार्ड है। आधार कार्ड निर्धारित किया गया है जिसके अंतर्गत, जिसके जरिए केवाईसी कंप्लीट हो पाएगी। दोस्तों आप अपने डीलर के पास जाकर यह दस्तावेज जमा कर सकते हैं या फिर आप डिजिटल माध्यम से दोस्तों इन्हें किसी भी दोस्तों सीएससी केंद्र पर जाकर आप अपने राशन कार्ड में आधार कार्ड को लिंक करा सकते हैं, केवाईसी करा सकते हैं। बस आपके पास आपका आधार कार्ड होना चाहिए और आधार कार्ड में दोस्तों आपका पर्सनल मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, तभी आपकी केवाईसी कंप्लीट हो पाएगी। और दोस्तों आपका आधार कार्ड और मोबाइल नंबर आपको अपने राशन कार्ड में लिंक ज़रूर कराना है। तो जितनी जल्दी हो सके दोस्तों यह आप कार्य करा लीजिएगा, क्योंकि आपके पास अभी बहुत ही कम समय है। जितनी जल्दी हो सके उतना जल्दी यह कार्य आपको कराना होगा। कोई भी सवाल है दोस्तों सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों का जवाब दिया जाएगा। और आपसे हम निवेदन करेंगे कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा और चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करिए दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाला नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और उसका लाभ आप उठा सकें। आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।